स्टूडेंट, एक बार फिर से आपका ok biology में स्वागत है। हमारे सातवें नंबर के चैप्टर में एक प्रश्न दिया हुआ है कि घोड़े की विकास की प्रक्रिया क्या है। तो इसमें हम घोड़े की विकास की प्रक्रिया को समझने वाले हैं। तो देखिए, जो evolution of the horse है वो कहाँ से हुआ है और आधुनिक जो घोड़ा बना है उसमें उसके बीच में कौन-कौन सी प्रजातियां विकसित हुई है और उनके क्या-क्या गुण थे वो पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, घोड़े की विकास की शुरुआत उसका पुरातन पूर्वज, जो सबसे पुराना या प्रारंभिक जो पूर्वज था उसका नाम है eohippus, या इसको हाइरेकोथीरियम भी कहते हैं। तो घोड़े के विकास की प्रक्रिया का जो शुरुआत है वो हम eohippus से या हाइरेकोथीरियम से मान, मानते हैं। यहाँ पर हिप्पस का मतलब हॉर्स ही होता है और बाकी अपन इसके गुण देखने वाले हैं। तो पहला जो इसका पुरातन पूर्वज था, पूर्व सबसे पुराना पूर्वज, वो है eohippus. देखिए, तो इसका आकार है वो खर्रा के समान था, जो रेबिट होता है, या छोटे कुत्ते के आकार का सा था ये। इसकी जो हाइट थी वो 40 सेंटीमीटर या 0.4 मीटर थी। और इसका जो अग्रपाद थे, अगली टांगे थी, उसमें चार अंगुलियां थी और जो पीछे की टांगे थी उसमें सिर्फ तीन अंगुलियां थी। यानी आगे की टांगों में दो, तीसरी, चौथी और पांचवी अंगुलियां थी। एक नंबर का जो यानी अंगूठा होता है वो इसमें नहीं था, केवल चार अंगुलियां इसमें प्रेजेंट थी आगे की टांगों में, और पीछे की टांगों में टू, थ्री एंड फोर प्रकार की अंगुलियां इसमें पाई जाती थी। यानी अभी ये इसके अगली टांगे वो फोर टोइड थी, यानी चार अंगुली युक्त थी। eohippus के बाद में जिस घोड़े का जो प्रजाति विकसित हुई थी वो थी mesohippus. देखिए, इसका आकार है थोड़ा बड़ा होता गया, यानी ये भेड़ के आकार का हो गया और इसकी हाइट भी बढ़ गई। अब इसकी हाइट हो जाती है पॉइंट फोर से पॉइंट सिक्स मीटर हो जाती है। और अब देखिए यहाँ पर जो पादों में इसकी जो चेंज आया है, यानी अग्रपाद और पश्च पादों में तीन तीन अंगुलियां थी। अब जो चार थी अग्रपाद में उसमें भी तीन हो गई है और पश्च पाद में तीन थी। लेकिन यहाँ पर ये एक महत्वपूर्ण बात थी कि जो बीच की अंगुली थी, थर्ड अंगुली, थर्ड वो अधिक लंबी थी। तो देखिए ये जो तीसरी अंगुली है ये अधिक लंबी थी, क्योंकि टू और फोर छोटी थी और पांचवी है वो धीरे धीरे विलुप्त हो रही है। अभी ये विलुप्ति के कगार पर है, जो कि विलुप्त हो चुकी है, इसे मान लेते हैं। इसमें तीन तीन थी, पांचवी विलुप्त हो चुकी है।
फिर इसके बाद में mesohippus के बाद में जो प्रजाति विकसित हुई थी वो थी merychippus. देखिए तो merychippus जब विकसित हुआ तो इसका आकार थोड़ा और बड़ा हो गया, यानी ये खच्चर के आकार के जैसा था। इसकी हाइट और बढ़ गई, लगभग एक मीटर इसकी हाइट हो गई थी। इसके अग्र और पश्चात दोनों पादों में तीन तीन अंगुलियां थी, यानी mesohippus के समान थी, लेकिन बीच की जो अंगुली थी थर्ड अंगुली वो अधिक लंबी थी और खुरदार हो गई थी। अभी जो इसमें खुर बन गया था, हुप बन गया था, ये इसको अधिक दौड़ने में इसको क्षमता देता है, जिससे ये दौड़ने में अधिक सक्षम थे। देखिए इसकी जो शेष दो अंगुलियां थी वो छोटी थी, जमीन के संपर्क में नहीं रहती थी, और इनकी एक विशेषता और थी कि ये मोलर दांत इनके लंबे थे। तो मोलर दांत लंबे थे इसलिए आराम से घास को चर सकते थे। तो इस तरह से देखिए ये जो थर्ड अंगुली थी वो लंबी हो गई है, टू और फोर वाली, इसमें ये अभी ये छोटी है और पांचवी अंगुली लगभग विलुप्ति के कगार पर है, विलुप्त हो गई है। इसके बाद में merychippus के बाद में जो विकसित हुए हैं वो है pliohippus. देखिए तो pliohippus में क्या हुआ कि ये थोड़ा सा बड़ा हो गया, यानी खच्चर से थोड़ा सा बड़ा था ये, हाइट और बड़ी हो गई इसकी, 1.2 मीटर हो गई है। थर्ड जो अंगुली थी वो और बड़ी और खुरदार थी, शेष दोनों अंगुलियां त्वचा में रहती थी। देखिए अब ये दिखती भी नहीं है बाहर, ये त्वचा के अंदर दबी हुई रह गई। अतः तेज दौड़ने में ये सक्षम थे, क्योंकि एक ही इनमें खुर था, एक ही इनमें अंगुली थी, वो भी थर्ड अंगुली, और वो खुर के रूप में बदल गई, इसलिए आराम से तेजी से ये दौड़ सकते थे। इनके दांत और अधिक लंबे थे और मुड़े हुए थे, इसलिए चरने के लिए ये अधिक विशिष्ट थे, क्योंकि दांत लंबे और जब मुड़े हुए होते हैं तो घास को पकड़कर आसानी से खाया जा सकता है। तो ये अधिक विशिष्ट थे चरने के लिए, तो ये pliohippus बन गए। और इनका जो पैर थे वो वन टोइड थे, यानी वन टोइड का मतलब है कि ये इनमें एक ही अंगुली विकसित हुई है। तो ये pliohippus थे। इसके बाद में pliohippus से जो आधुनिक घोड़ा बना है देखिए, जिसका नाम है equus, जो कि मॉडर्न हॉर्स है। इसकी हाइट है लगभग डेढ़ मीटर हो चुकी है। इसकी जो थर्ड अंगुली है वो और विकसित हुई, जिस पर खुर खुर होता है। पहली और पांचवी अंगुलियां विलुप्त हो गई है बिल्कुल, यानी पहली और पांचवी विलुप्त हो चुकी है। और दूसरी जो चौथी है उन अंगुलियों के अवशेष छोटी छोटी खपची नुमा अवशेषी हड्डियों के रूप में उपस्थित है।
तो इस तरह से जो थर्ड अंगुली है वो विकसित हो गई और उस पर एक खुर बन गया है। तो ये भी वन टोइड यानी एक अंगुली से विकसित इसका जो पैर है या इसके जो पाद हैं, तो इस, इसको लिए हुए है ये equus जो कि आधुनिक या मॉडर्न हॉर्स है। तो इस तरह से eohippus, फिर mesohippus, फिर merychippus, फिर pliohippus और फिर equus, इस तरह से इन घोड़े का विकास हुआ है। तो आप इसको लिख सकते हैं। देखिए एक बार फिर से देख लीजिए, ये है eohippus, mesohippus, merychippus और pliohippus और equus. इसी के साथ हमारा जो सातवां चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। इसके बाद में हम नेक्स्ट, इससे नेक्स्ट चैप्टर की चर्चा करेंगे। Thank you.